आप लोग देख रहे होंगे अभी पटना में हूँ कई स्टूडेंटों से अभी पूछते हैं सीए और एनआरसी के बारे में। सीए जो अमित शाह जी ने लागू किया वो कितना सही लगता है आपको?
मुझे तो लगता है कि अगर रियल ग्राउंड पर देखा जाए तो वो बिल्कुल सही है, क्योंकि हम किन्हीं का नागरिकता छीन नहीं रहे हैं। उल्टा बजाय जिन लोग, जो लोग सामाजिक रूप से प्रताड़ित हैं, हम उन्हें हक देने की बात कर रहे हैं। हमारा शुरू से रहा है अतिथि देवो भव, हम लोग उसी पे काम कर रहे हैं। जैसे हम लोग दे, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है।
मतलब ये सही है। ये जो विरोध कर रहे हैं ये लोग
आ, इन लोग का माइंड वॉश किया गया है, इन लोग को जानकारी की कमी में इन लोग इस तरह से बिहेव कर रहे हैं। और जैसे हम लोग भी जानते हैं ये जो माइनॉरिटी ग्रुप है, बेसिकली बोलना नहीं चाहिए, लेकिन जो मोहम्मडन का जो ग्रुप है माइनॉरिटी ग्रुप है, इन लोग में शिक्षा की बहुत कमी है। तो ये लोग बेसिकली अपने मुल्लों के बात पे आके और ये लोग इस तरह सड़क पर उतर के उपद्रव कर रहे हैं।
आपका क्या समझ है सीए के बारे में?
मेरे ख्याल से ये बहुत अच्छी चीज़ है जिसकी वजह से हम लोग एटलीस्ट ये तो पता चलेगा कि कौन हमारे देश के अपने हैं कौन पराये हैं ये तो दिख जा रहा है। क्योंकि एक बहुत कॉमन चीज़ है अगर आप यहाँ के विरोधी रहते तो ही आप इसके खिलाफ रहेंगे। हमारे देश का ऐसा कोई नियम नहीं है कि जिसकी वजह से कि आप अदर कंट्री में जाके वहाँ को निकाल लीजिए। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम लोग बजरंगी भाईजान मूवी देखते हैं उसमें क्या था? हिंदू आदमी क्या किया? हम लोग के देश के लोग क्या किए? अदर कंट्री में ले गए उसको मान दिए सम्मान दिए हर कुछ बहुत सही चीज़ है बहुत सही चीज़ है।
मतलब मोदी जी जो कर रहे हैं वो सही लग रहा है क्या?
अगर सही नहीं होता तो आज इतना अगेंस्ट भी लोग खड़े नहीं होते। सिंपल सा बात है। अगर अगेंस्ट इसलिए होता है जो चीज़ सही होता है उसी के खिलाफ लोग होते हैं। जो सही नहीं होता है उसके खिलाफ लोग नहीं होते हैं। तो मेरे ख्याल से सही चीज़ है।
मोदी जी मोदी जी सही कर रहे हैं क्या? समझ?
मैं इतनी भी बड़ी नहीं हुई कि इन सब मामलों पे बोलूँ लेकिन मेरे हिसाब से मोदी जी जो कर रहे हैं वो सही है।
अच्छा। सही है।
हाँ।
कुछ ऐसा चीज़ जो सही लगता हो मोदी जी का बोलने का अंदाज या कोई ऐसा काम?
मित्रों।
भाई और बहनों या फिर जो 370 को लेके उन्होंने काम किया या फिर तीन तलाक के को लेकर वो सब उनके जो थे काम वो मुझे बहुत अच्छे लगे। इसी हिसाब से।
क्या नाम हुआ आपका?
आस्था प्रिया।
आस्था प्रिया। कहाँ पढ़ती हैं किस क्लास में?
सिक्स में पढ़ती हूँ मैं और ये सेंट मैरीज एकेडमी में।
बहुत अच्छा बोलती हैं बहुत प्यार से बोलती हैं। क्या नाम हुआ आपका?
प्रसून मिश्र।
प्रसून मिश्रा जी। तो क्या आपका सीए के बारे में समझ है जो पटना में लोग कर रहे हैं या सीए को क्या समझ नहीं पा रहे हैं या समझ रहे हैं?
देखिए, अगर सीए के बारे में, विरोध के बारे में स्पेशली देखा जाए तो यहाँ देखा जाए कि जो वर्ग रोड पे आके इतना वायलेंट प्रोटेस्ट कर रहा है, असलियत देखा जाए तो लोग गलत नहीं है। ये जो नेता हैं विपक्षी दल के, ये ब्रेन वॉश कर दिए उन लोगों का गलत बोल बोल के कि आपको निकाल दिया जाएगा या ऐसा कुछ। सीए क्या करता है कि देश के बाहर जो प्रताड़ित वर्ग है उनको अपने अंदर ले आना। जैसे कि इंडिया सेक्युलर है, लेकिन पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान, इसका अपना एक धर्म वहाँ संविधान में उसके लिखा हुआ है कि वो आ, मुस्लिम या इस्लाम को कबूल करता है। इंडिया सेक्युलर है, तो ऐसे में जब इस्लाम है तो वहाँ अभी यूएन का भी एक जर्नल निकला जिसमें लिखा हुआ है साफ साफ कि वहाँ पे माइनॉरिटीज़ खतरे में रहते हैं। अभी हाल में हाल में एक मुद्दा भी आया था पाकिस्तान से जिसमें एक हिंदू परिवार रो रहा था। तो ऐसे में अगर सरकार अपने बाहर के जो माइनॉरिटीज़ हैं, चूँकि ये देश सेक्युलर है तो जहाँ जहाँ दिक्कत हो रहा है अपने आ, वो भी तो अल्पसंख्यक है।
सेकुलर है तो मुस्लिम लोगों को भी रख लेना चाहिए था ना।
मुस्लिम को हम लोग निकाल थोड़ी रहे हैं, मुस्लिम निकल तो नहीं रहा। जिनके पास डॉक्यूमेंट नहीं है, जो अवैध तरीके से आए हुए हैं, कोई भी जो देश है आज दुनिया में, यूएस का सब हम लोग को कंपेयर कर देता है कि यूएस में ऐसा होता है, स्विट्ज़रलैंड में ऐसा होता है, सब अपना एक रजिस्टर बनाए रहता है नागरिक का। वो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होता है। अभी जो आतंकवाद होता है, आतंकवाद और रेफ्यूजी में अंतर क्या हुआ अगर ऐसे देखा जाए तो? रेफ्यूजी भी बिना डॉक्यूमेंट्स के रह रहे हैं, आतंकवादी भी जो आते हैं उनके पास प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स नहीं होता है।
बिल्कुल।
तो अगर कोई देश आतंकवादियों से बचाने के लिए या फिर आ, कोई भी रीज़न हो, अपना अपना एक रजिस्टर बनाना चाहते हैं नागरिकों का, तो उसमें क्या गलत है?
सचमुच ये बच्चों ने सही कहा कि एक रजिस्टर होना ही चाहिए। जब भी कोई स्कूल में पढ़ता है तो उसका रजिस्टर होता है और जब भी कोई नौकरी करता है तो उसका भी आइडेंटिटी कार्ड होता है और हर चीज़ का रजिस्टर होता है तो देश में रजिस्टर क्यों ना हो? ये बच्चे समझ जा रहे हैं, पर बड़े बड़े नेता और बड़े बड़े मंत्री, विधायक, सांसद इस तरह से रोड पर आते हैं और बातें करते हैं ना समझो की तरह कि ये देश सबका है और जिसका भी ये देश रहेगा वो नुकसान तो नहीं पहुंचाना चाहेगा। जो लोग नुकसान पहुंचा रहे थे वो किस मकसद के लोग होंगे, ये जानने और समझने वाली बातें हैं। अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही, और भी हम पटना के लोगों से मिलते रहेंगे, बातें करते रहेंगे, बातें पहुंचाते रहेंगे। अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही, धन्यवाद।